शिमारू के नई वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें प्राइब कीजिए और बेल आइकन का लाएब कीजिए और बेल आइकन को दोड़ा है कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर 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 झाल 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 मैं झाल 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 इनका पैक, और इनकी हाई कि ब्लाइट और पैक पैक अब दिन में आए अब दिन में आए शो अब दिन में मदन बाबू, ये बाजी तो आप आर गए अरे नहीं साहब आज तो मैं सिर्फ जीतूंगा क्योंकि आज मैं अपने साथ एक लगी मैन लाया हूँ दिपक के पता कुल खोल दो दिपक बाबू, खोल दो शायद इसकी अंदेरी किसमत में दिपक चल दे अबे खोलना अबे खोलना देखा अरे आशा तुमने इस घोंचु को अपना भाई बना कर मुझ पर बहुत बड़ा ऐसान कर दिया है वह कैसे वह ऐसे कि हम हजारों के बीच मैं इसे गाली दे कर तो बुला सकता हूँ अबे साले इदर आ क्या मैं अंदर आसकता हूँ कैसे है मदन बाबू शक्ति बाबू आप नमस्ते बाबू मदन बाबू मैं 10-15 दिन के लंडन जा रहा हूँ अब तीन दिन के लिए आपका बैंक बंद है जैसे बैंक खुलता है आप इनने जमा करवा दिएगा शक्ति बाबू यह इतनी बड़ी रकम आप मेरे पास मदन बाबू मैं बिजनसमेन हूँ आदमी को देखकर यह अंदाजा लगा लेता हूं कि किस पर कितना भरोसा करना चाहिए आप यह 25 दाग रुपए 5 साल के लिए एफटी करवा दिए वो तो हो जाएंगे मगर कहीं आपको बीच में जरूरत पड़ गई तो हमें पांच साल के बाद वहम से भल कहा दो आज गी तो पर आपके नाम पर हो या मेरे नाम पर हो किया फर्बद पड़ता है तुमों चलना हाला है रहे लेकिन और रहे लेकिन ही जटीं क्या लेंग आप चाहिए फंडा कुछ यहार मदन इस पैसे से तू ना कोई बिजनेस शुरू कर दे अब ना बाबा ना देख भाईया उस बिजनेस में कहीं अगर घाटा हो गया तो यह आदमी तो मुझे ठिशिंग गोली से बढ़ा देगा नहीं मैं जबर्दसे की मुसीबत नहीं मोल लेना चाहिए तेरी किस्वत में लगता है जिन्दगी भर नौकरी करना ही लिखे है लिखे है चलो दीदी में चलता हो चलो अच्छा हो चला गया है अब कुछ पती की सेवा हो जाए है क्यों जोती आती हूं जोती हाए है हाए हाए है क्या बात है भाइसाब आप इस भंगले को बड़े गौर से देख रहे हैं क्या खरीद्य का इरादा है अगर है तो खरीद लीजिए और अगर नई भी है तो इरादा बना लेजिए क्योंकि आज कर इस बंगले का मालिक बहुत परिशान रहता है 60-70 लाग की प्रॉपर्टी को 20-22 लाग पर बेसे को तयार है और इसी के सौधिगी लिए मुझे यहां बुलवाया है विकाज आम डोली टॉप एस्टेफ एजेंट फंग दॉटर स्टेशन टु दुबाई एक किसम सप्रों की अरे भाई साफ सोची माट लही डालिये पहरी बार हिस्ट्री में ऐसा हो रहा है कि हीरा पत्थर के भाव भीक रहा है वो बात तो ठीक है मगर इतने पैसे आएंगे कहा से अरे भाई मैं नहीं जानता इस इन नॉट माई प्रब्रम अगर आपको खरीनता है तो दो दिमेन ले लीजिए नहीं तो मैं किसी और को दिलवा दूँगा बस सारे एक राक पड़े हैं डे नाइट देर रनिंग आफ्टर मी वैसे ही मैं आपको दिलवा राता है आप हमारे बैंक के मदन बाबी के दोस हैं अगर यह काट बंस लेए तो दुझे नहीं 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 दीपक नहीं किसी और की अमानत में तुझे केसे सॉम सकता हूं अरे पगले शक्ति सिंग ने खुदी तु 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 चाहे तो उसका पैसा बिजनस पर लगा दे हम वो तो कहा था मागर इसका मुतलब यह थोड़ी नहीं कि मैं उसका पैसा कहीं भी लगा दूँ कैसी बच्चों जैसी बाते कर रहे हैं आप इपक यह पैसा कोई खलतका में लगाने के लिए थोड़े ही मांग रहा है एक अच्छी जगा अगर सस्ते में मिल रही है तो इसमें हर जी क्या है और जमीन के भाव दिन बढ़ते ही जा रहे हैं अरे भगवान ना करें अगर हम पांस साल में इतना पैसा नहीं कमा सकें तो उसी बंगलों को बैच कर हम शक्ति सिंग का पैसा चुका देंगे अरे सोच क्या रहे हैं फॉरण बंगला खरीद लीजिए ना बाबा ना मुझे नहीं खरीदना कोई बंगला बंगला यह सारे पैसे में तुम्हारे भाई को दे देता हूँ अब उससे बहले बंगला खरीदे या अग लगा डाले मुझे उससे कोई लेना देता नहीं लेकि अब बाद शतरनाग अदमी है इसके पैसे वक्त पर मिल जाने चाहिए हैं अरे मिल जाएंगे मिल जाएंगे आप जिनता मत कीजिए अरे मुझे तो इस बात की खुशी है कि अब मेरे भाई को मिल जाएगा उसकी खौबों का बंगला है है लाला ला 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 हम हम हाहा लालाला हम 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 लालाला दिल में मुहाबत की बेखुदी, कितनी हसी है ये जिन्दगी दिल में मुहाबत की बेखुदी, कितनी हसी है ये जिन्दगी देने छुपी मैं तुछ में सबूँ, देने छुपी मैं तुछ में सबूँ, जैसे के मन दी में रोगनी दिल में मुहाबत की बेखुदी, कितनी हसी है ये जिन्दगी हाँ ये जिन्दगी मौसम ये तिल कश अताओं का है मौसम ये तिल कश अताओं का है मन्जर ये तेरी वफाओं का है अंदर सफेला लगी पीरा प्यार पूछो ना इसमें है कितना परार तू मेरी सांसों की है शायरी कितनी हसी है ये जिन्दगी तिल में मुहाबत की बेखुदी कितनी हसी है ये जिन्दगी आ ये जिन्दगी कितनी है ये जिन्दगी कितनी है ये जिन्दगी तू मेरी चाहत का एहसास है तू मेरी चाहत का एहसास है मेरी नजर की हसनी प्यास है है जारे तेरा ये दिल में बिया मन्दिर में जैसे जले है दिया मैं इश्क हूँ और तू आश्टे मैं इश्क हूँ और तू आश्टे कितनी हसी है ये जिन्दगी हो ऐसे चुपी मैं तुछ में सदू जैसे के मन्जी में रौदी दिल में मुहाबत की बेखुदे कितनी हसी है ये जिन्दगी दिल में मुहाबत की बेखुदे कितनी हसी है ये जिन्दगी आप जाए कितनी है तुछ छाए कितनी आपना ये भीति आपना तो कितनी है अरे जाएगा कहा यार यही कही बटा धारू फीरा होगा हाँ जाएगा तू फिकर मत कर आने की बड़ी फिकर पड़ी रहती तुझे इसक्यूज वी अरे अमकी शरणाप के दुन्स्की मेर किसी और के बंगले में तो नहीं कुछ गया बाई इस बंगला तो आप ही का था मगर यहार मुझाए खरीद लिया धर करताया मेरा है और फिर किसे खरीद लिया आपने जी आपकी बेटे से करें शोग पाब तो सादमी को आपका बेटा के कर मिलवाई था। आपके उस एजेंट दीन दयाल उस दीनों की बात तो नहीं कर रहे हैं। क्यों कोई भी खाली बंगला देखकर वाच्मन को पटा लेता है। और फिर बंगले को बेच देता है। यह जब तस्वीर देख रहे हैं इस बंगले के असली मालिक थे। इनकी पिताजी बड़े देवता आदमी थे। कारवार में नुक्सान हो जाने की वज़े से इनको दिल का दौरा पड़ा और इनका सुर्गवास हो गया। उनकी आत्मा की शांती के लिए यह बंगले को इसलिए सस्ता बेचना चाहते हैं ताकि उनका कर्दा अदा हो सकी है। करता है आप अग्वार नहीं पड़ते हैं। आपका वो दीनू ऐसे कई बंगले बेचने के अपराद में फरार है। पुलीस उसे धून रही है। अब तुम उसी के बारे में सोचते रहोगे तो जिन्दगी में कुछ नहीं कर पाओगे। मदन यार तू तो ऐसे कह रहें जैसे कुछ हुआ ही नहीं हो। अरे पगले पूरे 22 लाग का सवाल है 22 लाग का जो मैं जिन्दगी भर नहीं कमा सकता। हाँ जो तेरे जैसा सोचते हैं वो कभी नहीं कमा सकते। लेकिन जो हिम्मत करते हैं वो 22 दिन के अंदर 22 लाग हुपे कमा लेते हैं। अरे इतने पैसे इतनी जल्दी कमाना या तो कोई गलत काम करके कमा सकते हैं या फिर बैमानी करके। बिल्कल सही का तुम्हारे पास तो ये पैसा लटाने के लिए पांच साल हैं। पूरे पांच साल। शक्ति सिंग को ये पैसा कल थोड़ी ना लटाना है। तु सिर्फ अपने काम में ध्यान दें। बगवान ने चाहतु सब कुछ ठीक हो जाएगा यार। और आप जरा अपने भाई की भेजे के अंदर कुछ अकल दालिये। मैं बैंक जा रहा हूं। जी। अगर आज आप मुझे बैठने को नहीं भी कहते ना तब भी मैं बैठ यादा। मदन बाबु एक बात बताईए। अगर हम बैंक में कुछ रुप्या फिक्स डिपॉल्ट करवाएं। तो उसका 75% हम जब भी चाहें तो बैंक हमें दे सकती हैं। आपकोर्स। थैंक गॉड इजद बच गए। क्यों सर क्या बात है। मुझर माबु हमारे आप करोड़ों का सौदा जबान पर आज मैंने 20 लाग रुप्य के एक बील कर ली है। और इत्वाक से कहीं से भी कोई भी पैसाने की उमीर नहीं है। और आज मैं दिल्ली जा रहा हूं। मैं तुम्हें कहीं नहीं से इन्जाम कर लेता हूं। आप एक काम कीजिएगा। जो 25 लाग रुप्या मैंने फिक्स रिपॉजिट करवाया था लाग। उसमें से 20 लाग रुप्या आप निकल बालीजिएगा। मैं आफिले जाओंगा। ओके। भाई। टीपक अब क्या होगा। भाई तो मैं सोच रहा हूं। अगर मंडे तक शक्ती सिंग को पैसे नहीं मिले तो वो ना जाने क्या कर बेठे। विचारे मंदन तो हमारी वज़े से मुसीबत में फस गया। यह सब मेरी वज़े से हुआ है। तुमने मुझे अच्छा घर देने के चकर में यह मुसीबत मोल ले ली है। अब मैं ही तुम लोगों को इस मुसीबत से बाहर निकालूगी। तुम? तो कैसे? मैं डारी से 25 लाक रुपए मांग लूगी। नहीं जोती, अगर तुमने ऐसा किया तो मैं अपनी नजरों से गिर जाऊँगा। तीपक जरह यह तो सूचो कि पैसों का इंतिजाम करना भी तो ज़रूरी है। वह तो है। जोती एक काम करते है। तुम जल्दी से तयार हो जा। किसमत आजमाते हैं। हो सकता है भगवान हमें कामियाब कर दे। उठो जोती उठो जल्दी चलो। झाल के से तुम में जरह टुम Нतoa कामियाब करते हैं। लिए वकार माश एक तुम करता है। अधियो इस शेहर की हर एक रानी प्रकाश किन पहलो मेरे नाच्ट और यह तीसरा पत्ता भी गानी है फिर भी यह बाजी मैं तुम्हें देता है मैं यहां खेरत लेने नहीं आया हूँ मैंने भी बराबर का पैसे लगाया है अफसोस तो इसी बात का है कि बाजी मैंने अपने बराबर वाले के साथ नहीं लगाई तुम्हें तो हार के डर से ही फसी ना लिया और मुझे तुम जैसे चिछोरे आदमी का पैसा नहीं चाहिए यह काउंटर उठा लो मैं कोई बिखारी नहीं हूँ जो बगर पते देखे काउंटर उठा लूँ काउंटर कैश करा के आपस में बढ़ाएं काश बाबू यह तो लाकूर काउंटर है जानता मगर इसमें इसके भी पैसे हैं अगर मैंने इस्तमाद किया तो अफसोस हो किया हूँ आर आर नहीं? यह! नहीं को बागर बाद काउंटर आर विखाएंटर मत वली टृू याह! लात यूख कर देना पोता है प्रकाश बेटे, ये पेपर्स अंकल, ये पेपर्स, फाइल, चेकबुक्स, दिन भर आप मुझे इन में उल्चाय रखते हैं, शांग को अपना दिल भिलाने यहाँ आता हूं, हाप मेरा पीछा यहाँ भी नहीं छोड़ता हैं, बेटे, ये तो अच्छा हुआ कि मुझे और आकिस वाट बाराब इस परी हो कि नहीं जी नहीं तो ये एक एखते हैं, ये वे नहीं अच्छाय जहाँ को ये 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 कर दो कर दो कर दो कर दो आपको कोई ड्रेस पसंद करने की क्या असर होता है आप तो कुछ भी पहन लीजिए उसी की शुबह बढ़ जाएगी हुआ है यह हाई वाउ पारा लाख हसी पारा लाख नबबे तेरा लाख जोती पूरे तेरा लाख अगर क्लब एक घंटा भी और खुलाता तो पूरे पैसे आज ही जमाओ जाते खैर कल बड़ी गेम खेलेंगे शक्ती सिंग के पैसे भी लोटा देंगे और यह सपनों का मैल भी ले लेंगे और उस बड़ार आथे आढ आढ कर दो दे पुले का सुटो चार दो उपाल ट्राइनне कर दो अब क्या होगा दीपक हम तो सारे पैसे हार गए तुम्हारे पास कितने रुपए है वहीं जो तुमने पचीज हजार दिये जब सब कुछ हार ही चुके तो एक आखरी बाजी खेल कर देखते है शायद तक्दीर हमें कामियाब कर दे चलो एक उलो तो तुम्हारे व्ग्यादव दोटर पलो है कि स्वाड थक्यों तुम्हारे कि अटेखते है हुआ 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 है इस्क्यूज मी मुझे प्रकाश कहते है आम दीपक इस इस मैं वाइप जोती क्या संगम है दीपक, जोती और प्रकाश जी हाँ दीपक बबु मैंने जिन्दगी में कभी हार नहीं माने और आज इत्तफाक से मैं कई बाजी हार चुका हूँ अगर जोती जी मेरे लिए खेलें तो मुझे पुरी उमीद है के मेरी हार जीत मिल बदग जाएगी कहीं आपको मेरी बाद बुरी तो नहीं लगी अगर लगी तो… नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है मैं सोच रहा था अगर ये… हार गई तो क्या होगा यहीं ना, आप फिकर मत किजिए यह इल्जाम, मैं इन पर नहीं आने दुखू यह सोच लोगा कि मेरा एक हेलिकाप्टर क्रैश होगा चलिए ओके, प्लीज एक्स्क्यूज मी हार एकॉ है भी गा रार यहाँ, फ्रकारादा D1 ओर्पीन आजाँ अर्प्रीज़ इन्रादा आपरू घ्रादा इसलिए यह लिए फनाप पंड़ हो दिया तो फिर पूजाए बाजी देखिए जोटी जी में यह नहीं चाहता कि आपके दिल में यह वहम रहे कि आप अनलगी हैं वड़े उसे लिए उस टेबल कर बचास लग के काउंडर ले आपको जो नमबर सबसे अदा पसंद हो लगा देजिए यह सब यह सब यह सबस्क्लाइबस कर देखर ले वह सब बचल यहुल यार प्रकाश बेटे तुम भी बड़े भुलकड आत्मी तुम्हें याद नहीं है कितने लेगों को तुमने पार्टी में बुलाया था आज सब इंचदार कर रहे हैं तुमारा धयाल चाचा जो आच चुके हैं उन्हें छोड़के आने वालों की फिक्र करना कहां की अकलमंदी है आप काउंटर कैश कर लिजिए आइसी गुड़ अब तो आप मन गएं कि आप लगी हैं अच्छा प्रकाश बाबू हम चलते हैं दीपक आपको जबरदस्ती रोखने का मुझे कोई हक नहीं मगर इतना जरूर कहूंगा कि अगर दीपक और जयोती प्रकाश के जनम दिन में साथ रहें तो महफिल की रौनक बढ़ जाएगी तो आज आपका बर्दे है जी विशियो वेरी हैपी बर्दे है आपका ये दोफा भरी म में फिल में मिलेगा तब भी कबूल करूंगा देखिए हम तो ऐसे ही चले आए ना कोई तयारी ना आपके लिए को यारी में कितना वक्त लगता है दीपक बाबू इस है इन्हें इनके कमरें तक पहुंचा दो जी आइए तीपक हम तो सब कुछ हार गए अब क्या होगा अरे बाबा मैं हूँ ना क्यों फिकर करती हो हां रिलाक्स बेटे प्रकाश बेटे ने जोती बेटिया के लिए ये बढ़िया तुफा बिजवाया है और वो शिदत से इंतजार कर रहे हैं तुम दोनों का नीचे जी पहुंचते हैं ओके आओगे बिलकुल गड़ बॉय प्रकाश ने तुम्हारे लिए तोफा बेज़े अरे खोलो खोलो इसे मैं से नहीं पहनूगी क्या पागल हो जब हमने उसकी दावत कबूल कर ली तो इस ड्रेस का क्या है फटा फट तयार हो जाओ प्रकाश इंतजार करता होगा ही प्रकाश पाबु वा जब आप जुआ खेलते तो पके जुआरी नजर आते जब आप म्यूजिक बजाते तो कला के पुजारी नजर आते समझ में नहीं आता आपको किस नाम से पुकारा जाए तीपक बापु यही तो प्रकाश बेटे की खासियत है कि जो भी इससे मिलता है इसे कोई नया नाम दे देता है कोई इसे परवाना कहता है तो कोई मस्ताना और कोई दीवाना हुआ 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 दीवाना तो कह दिया दीवान की समझी नहीं तूने सनम मेरी कभी आशी की समझी नहीं दीवाना तो कह दिया पागल है दिल मेरी हता नहीं कब प्यार हो गया बना नहीं मेरे दर्दे दिल की कोई दवा नहीं फिर भी किसी से कोई गिला नहीं पावारा तो कह दिया पावारा तो कह दिया पावार गी समझी नहीं तूने सनम मेरी कभी हा तूने सनम मेरी कभी आशिक समझी नहीं दीवाना तो कह दिया दीवाना तो कह दिया है काश कोई मेरा सनम मिले किस मेहर बाकी नदरे खरम मिले राहों में उसकी पल के पिछाओं में राहों में उसकी पल के पिछाओं मैं सारी दुनिया को फिर भुलाओं मैं मस्ताना तो कह दिया मस्ताना तो कह दिया पर बेखुजी समझी नहीं तूने सनम मेरी कभी आ तूने सनम मेरी कभी आश की समझी नहीं दीवाना तो कह दिया दीवाना तो कह दिया आपकी कहानी सुनकर मुझे आपके दोस्मादन पर रहे मारा है वह बेचहर आपकी महुबत की खातिर मुसीबत ने फजिया उसी की वज़े से तो मैं भी परिशान हूँ मुझे ताज्योग तो इस बात का है कि इस खुदगर्ज दौर में मदन जैसे जजबाती लोग जिन्दा के से के जहां हर चीज विकाऊ है प्रकाश बाबु आपका इन जरिया बिलकुल गलत है के दुनिया में हर चीज पिकाऊ होती है पीपक बाबु लगता है आपने दुनिया देखी ही नहीं पीपक बाबु सत्यूग में माए फक्र से अपने बच्चों को दूद पिलाया करती थी कल्यूग में हर चीज बिकने लगी है तो माएं भी बाजार से दूद खरीद कर अपने बच्चों को पिलाती है फिर उसी बच्चे के लिए स्कूल का एड्मीशन खरीदना पड़ता है उसकी पढ़ाई के लिए टीचर का वक्त खरीदना पड़ता है और जब वो जवान होकर डिगरी हासिल कर ले तो उसके लिए नौकरी खरीदनी पड़ती है इस दौर में सब कुछ बिकता है दीपक बाबू सब कुछ बिकता है अगर आप भी अपनी मजबूरी सुना कर किसी से पैसे मांगने जाएंगे तो वो भी आपकी कोई ना कोई चीज खरीदने की कोशिश जरूर करेगा प्रकाश बाबू अगर मिर पस ऐसी कोई भी चीज होती जिसे मैं बेच सकता तो भगवान की सौगंध मदन और आशा के लिए जरूर बेच देता है दीपक बाबू आपके पास है मैं आपको 25 लाख रुपए दूँगा अगर आप अपनी बीवी की एक रात मुझे बेच दें तो चिलाओ मत खुद गर्ज इंसाम चिलाओ मत तुम्हें एक रात अपनी बीवी से जुदा रहने को तयार नहीं अरे सोचो उस मासूम बेगुना मदन के बारे में सोचो अगर उसे कुछ हो गया तो उसकी पत्नी को पूरी जिन्दगी उसकी जुदाई में गुजारनी पड़ेगी अगर हर जगा से मायूस हो जाओ तो दुकांदार बनकर इस खरीतार के पास आजाओ तीपक उस बगवास के बारे में जितना सोचोगे टेंशन बड़ेगा वो एक हादसा था जिसे भूलाना कि अकलमंदी है कैसे भूल जाओ जोती कैसे भूल जाओ कि हालाप ते मुझे इतना मजपूर कर दिया था कि उसकी बखवास सुनकर भी खामोश रहा हाँ बखवास का जवाब नहीं दिया जाता अब तुम सारी बातों को भूल कर आराम से सोचाओ दिपक को तो पैसो की कोई चिंता ही नहीं है वो तो रात भर जोती के साथ गुंता रहा अगली यह भी तो हो सकता है कि वो दोनों मिलकर पैसो का इंतिजाम कर रहे हैं मैं सोच रही हूँ बगवान ना करे अगर कहीं पैसो का इंतिजाम नहीं हुआ तो क्या होगा होगा क्या मुझे जायर खालेना पड़ेगा अपनी बद्नामी और शक्ति सिंग के जुम का सामना मैं नहीं कर सकता दिपक अपनी जमीन बेच क्यों नहीं देता भाया दिपक चार मेने के बाद तो तहीं जमीन का मालक होगा और आज ही सोदा करना गया सिर्जी ये जमीन 80 सालों से आपके पास पड़ी है मैं चाहता हूँ कि आगे भी ये आप भी के पास रहे अरे भाया ये फैसला करने का अगभी तो तन्न चार मेने के बाद होगा पर सेट जी अगर मुझे पैसे कल तक नहीं मिले तो अनर्थ हो जागा सेट जी तन्न पचीस लाग रुपे के जुरूद है ना जी हाँ इबे काम कर मैं तन्न पचीस लाग जूँ तु आपनी जिमीन सदा के लिए मारे नाम कर दे ठीक है सेट जी अरे मनीम जी जाओ से ठाणे के नपीसे लेकाओ ले भाया साइन कर दे लिखा पड़ी मारा वकील कर लेगा अरे तहां आत रूख कागा तो मैं मनीम न रूख जूँगा चाल तसकत कर साइन कर साइन है है शाबास ले भाया गिर ले पुरे पचीस लाग है सेट जी ठीक ही होंगे है जा भाया जड़ा बांद़ा चलना अरे साब एक प्राउब्लम हो गया आज जल्दी जल्दी में मैं अपना लेसन घर भुला है अगर किसी पुलिस वाले ने रोका तो खामगा आपको तकलिफ होगी और वैसे मेरा गर रास्ते में है अगर आप कहें तो मैं अपना लेसन ले लो ठीक है ले लो मगर ज्यादा व अरे चंदु कानिया मेरी टेक्सी पे कलोंडा बैठा है चिकना है उसके पास एक बैग है लगता है बहुत भारी है अबे तु भिकर मत कर अभी हलका कर देते हैं चलो वर कुछता है भी है घृच गाई ना जो थे हलका है आप मोरे कुछ Yak बमना धूम कर मोरे आजनें पिएख नही बैएजिग आते घूर blossom है आहण चिक्छत पड़िए गण match निए तु मेस्छतना है क्यां कि रहाता हूँ कुर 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 अज ुद मत्य वा.. भर फवे कर दो तो अजय को यहांज में बहुतार है नहां फुर से खप को पायाँ यहां पाया खज़ प्रितों पाया खब झाल आर रहां वांट कड़ा खानीया, युदी जलो युदी बेड़ लो इतनी देर कहां लगा दी, मैं कितना परिशान हो रहे थी, यह क्या हुआ तुम फिकर मत करो, अगर मदन के पैसों का इंतजाम न हुआ तो हमारी परिशानी हमेशा के लिए दूर हो जाएंगी, सब ठीक हो जाएगा, अच्छा मुहा दो लोग खाना खालेते हैं मुझे भूख रही है, तुम खालो जोती अरे आश्या दीदी, आपने जोती को कहीं देखें? हाँ, वो मुझे कहकर गई थी, कि मैं तुम्हें बता दू, वो अपने डैडी के पास गई है डैडी के पास? अगर हालात से तंग आकर दरमदास की बेटी आई है, तो मैं उसके वापसी की कीमत 25 लाग पी देने के लिए तयार हूँ लेकर अगर दीपक की पत्नी आई है, तो उसके लिए इस घर में कोई जगा नहीं है तैरी, आपकी बेटी में तो इतनी हिम्मत थी, कि वो आपकी करोडों की जायदा ठुकडा कर चली गई थी अगर वक्त के हाथों मजबूर होकर, इस वक्त दीपक की पत्नी आपके पास आई है अगर अपनी बेटी का सुहाग बचाना होता तो हम अपनी सारी जायदाद कुर्बान कर देते लेकिन हमारी नजरों में दीपक की कोई आउम्यत नहीं अगर उसकी पत्नी का सुहाग उजड़ रहा है नहीं धरमदास से नहीं आई मैं बहुत बारतीय नारी हूँ और अपना सुहाग बचानी के लिए कुछ भी कर सकती हूँ वो यूर इंफर्मेशन मिस्टर धरमदास तुम्हारे बहुत से बैंकों में से एक बैंक ये भी है आई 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 यह पता करना तुम्हारा फर्ज है बेवकूफ लड़की अपने गुस्से में मुझे बहुत बड़ा चालेंज करके चले गई इससे पहले कि वह अपने पागलपन में औरत की मान मर्यादा भूल जाए जाके ढूंडो से देखो वह का है जाके डूंडो मैंने क्यों क्या बात है जोती प्रकाश का है जी वो अभी टेरिस की तरब गए है उनके साथ कोई जोती नाम की लड़की थी नाम तो मुझे मुझे मौलूम नहीं हाँ एक लड़की उनके साथ जरूर गई है जी आए तुशच रोझा रोझा वर। कर दो चाल वाल आपके हुसन को और हसीन बनाने के लिए अंदर सारा सामान मौचूद है आप तैयार हो करा चाहिए मैं आपका इंतिजार कर रहा हूँ कि अरह नहीड़े कि आपके हो कि अंदर मौचूद, नहीड़ द लग मौचूद चाहिए झाल झाल आप बटन लगाना भूल गई है जोती जी एक बात बताईए आप यहाँ खुद आई है या इसमें दीपक की भी रजमंदी है रकाश बाबू दुकानदार मिटने के लिए तयार था अगर अपना सामान बेचने को नहीं सामान से उजटती हुई दुकान देखी नहीं गई इसलिए खुद खरीददार के पास चली आई रकाश बाबू औरत की मांग में सिर्फ एक चुटकी सिंदूर भरा जाता है मगर उसमें बोज कितना ज्यादा होता है उसका एहसास मुझे आज ही हुआ है भगवान शायद मेरे सुहा को जाटना चाहता था मगर मैं उसे बचाने के लिए खुद उजटने चली आए जियोती जी जब सब कुछ भगवान की मर्जी से होता है तो हम दोनों भी अपनी तक्दीर का फैसला भगवान पर छोड़ देते हैं अगर हेड आया तो आप जैसे आई थी वैसी वापस चली जाएंगी और अगर टेल आया तो वही होगा जो मैं चाता हूँ तीपक की जोती जोती मुरका तीपक की जोती जोती मुरका तीपक की जोती जोती मुरका जोती मुरका जोती। हुआ हुआ है मेरी इजद का मेरी महाबबत का मेरे अर्मानों का कातल कातल तो कोई आ रहे है यह खून यह खून तुम्हारे होटों पे कैसे लग जया जोती मिटा दो मिटा दो इसे कोई यह दुनिया वाले नहीं समझ बैठाएंके कि तुम गुनेगार हो देखो अश्या तुम चिंता मत करना सब कुस ठीक हो जाएगा और वैसे भी अमलग जाए रहे ना अच्छा यह यह चुट्टी की दर्खवास में दीपक को दे आता हूं वो बैंक में दे आएगा तुम समाग बर लो, क्य? जी मदन भैया आप? भावी सुबह सुबह टेलीग्राम आ गया कि आश्या की डड़ी की तभिया अच्छाना खराब हो गई है हम लोग दोनों बैंगलोर जा रहे है आप यह अप्लिकेशन दीपक को दे दीजिए वो बैंक में दे आएगा दीपक मदन भैया और आश्या बैंगलोर जा रहे हैं यह अप्लिकेशन दी है बैंक में देने के लिए मैं उनसे मिलकर अभी आती हूँ तुम तो कहीं भी अपनी मर्जी से चली जाती हो तो फिर मदन के घर जाने के लिए मुझ से कहने की क्या जूरूत है हाँ तीपक बाबू तुम मुझे देखकर चौंक है ना हर आदमी अपने जमीर से मिलकर इसी तरह चौंकता है तुम कहना क्या चाहते हो यही कि जो तुमने अभी जोती को तंस किया क्या इसका हक है तुमें तो क्या करूं उसकी पूजा करूं क्या उसकी आरती उतारूं हाँ हाँ अगर आज जोती ना होती तो तुम भी जहर खाकर मर चुके होते अरे मर गया होता तो अच्छा होता कम से कम ये दिन तो देखनाना पड़ता और तुम्हारी वज़े से जो दिन जोती को देखने पड़े उसके बारे में सोचाए कभी जोती ने जो कुछ भी किया सिर्फ तुम्हारे ले किया अगर तुम्हारी नजर में पापी जोती है तो मेरी नजर में इस पाप के जिम्मदार तुम हो पापी तुम हो तुम हो दीपक पापी तुम हो नए है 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 हहा है हाथ है है यह है है चोटि तुमने हाथों से ज्यादा गालों पे आठा लगा रखें ना ना, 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 या, ये लो चाए, तीपक, मेरे गाल पर कुछ लगा है क्या? मेरे दोनों हाथ में कप है, ज़रा साफ कर दो न? ये दाग तो साफ हो जाएगा, मगर वो दाग जो तुम लगा कर आई हो, उसे दुनिया की कोई भी ताकत साफ नहीं कर सकती हाँ हाँ कर दो कर दो कर दो कर दो करे नमस्कार जोदी देवी नमस्कार इतनी रात को यह सब करना क्या तुम्हें अच्छा लगता है अच्छा तो मुझे तुम्हारा किसी और के साथ रहना भी लगता मगर तुम रहकर आई हो रहकर आई हो तुम और उस पर हमद यह कि मेरी आखों में आखे डाल कर बात भी कर लेती है क्यों हिमत इसलिए है दीपक क्योंकि मैं जानती हूँ मैंने कोई बाप नहीं किया बाप नहीं किया तो क्या उस दिन तुम्हारा पुजारी प्रकाश अपनी इस जोती देवी को किसी मंदर ले गया था है ताकि वाज जाकर 25 लाक रुपए अपनी देवी के जड़नों में अर्बंड कर सकी क्यों वो पुजारी है या मैं देवी यह तो नहीं जानती है इतना जरूर जानती हूं कि हालात मुझे जरूरत की डॉर से बांध कर ऐसी मंदर पर ले गए जहां पहुंच कर मैं अपना सुहाग बचा सकी तीपक यहां से गई भी तुम्हारी पत्नी थी और आई भी तुम्हारी धन्यो जोती देवी धन्यो आपने समुंदर में डुपकी तो लगाई मगर केली नहीं होई केली नहीं होई प्राकाश ने पेपर्स भेदें तुमाल लिए अच्छा बीटी आप हम चलते हैं आपके प्राकाश पाबू इस वक्त तो वो ओटेल टिंग में होंगे ओके बाहर है मिस्टर प्राकाश तुमने मुझे घर खरीद के देने की हिमत कैसे की जोती जी आपको ऐसे गुसा आरा है जैसे मैं आपको घर नहीं बहुत बड़ी गाली दे दी तुम अपने आपको समझने क्या हो गुस्से में आपका जितना दिमा खराब है उससे कहीं ज़्यादे तो आपने शरीफ आपिंगे कपड़े खराब कर दिया आपको जो-कुछ पुछने बाहर चलके पूछिए एपको जो-कुछ पुछने बाहर चलके पूछिए जोती जी अंदर वालों के तो अपने कपड़े खराब कर दिया अब यहां मेरे जितने कपड़े फार सकती हैं फार लीजिए क्योंकि बगेर कपड़ों के सिर्फ आप प्रकाश बाबो आप अपनी हद से गुजरने की कोशिश कर रहे हैं जोती जी मेरे खैल से उस रात को हम दोनों ने अपनी अपनी हदों का अंदाजा लगा लिया था मेरी खुश्यों को तो उस रात के अंधरे निगल गए और आपका ये बंगला मेरे बसे बसाये घर को जार देगा प्रकाश बाबो, वो घर मेरे लिए किसी मंदर से कम नहीं है, क्योंकि उसमें मेरा पती, मेरा भगवाल रहता है और एक बात कान खोल कर सुन लीजिए, आपका दिया हुआ बड़े से बड़ा बंगला, मेरी नजर में जेल की काल कोट रही है, जिसमें रहकर मैं घुट-घुट कर मरना अभी पासल नहीं करूँगी जोती जी, उस रात की कीमत देना मेरी हवस्त ही, मगर अब जो भी मैं आपको देना चाहता हूँ, वो सिर्फ एक दोस्त का दिया हुआ तोफा है, जिसमें कोई लालच नहीं आपकी दोस्ती मेरे पती को मेरे साथ दुश्मनी करने पर मजबूर कर सकती है, पेटर होगा, आप हमारी जिंदगी में आने की कोशिश ना करें हालात ने मुझे मजबूर कर दिया है, बगर इतना कमजोर ने किया कि तुम्हें अपनी आखों के सामने सब कुछ करता हुआ, देखकर बिखा मुश्रम तीपक, मेरे ख्याल से मैं ऐसा कोई काम नहीं किया है, जिस पर तुम्हें गुसा आए जिस औरत की आख का पानी मर चाता है न, वो तुम्हारे ही अंदाज में बात करती है, अरे तुम्हें तो उसी दिन घर से बाहर निकाल देना चाहिए था जब तुम प्रकाश के मिस्तर पर सो कराई थी तीपक, इससे पहले कि शक की चिंगारी जुवाला मुखी बनकर हमारे हसते खेलते घर को जला डाले, तुम ज़रा ठंडे देमाग से मेरी पूरी बात तु सुनो, क्या सुनाओगी तुम्हा, क्या सुनाओगी अपनी छूटी मंघड़क कहानिया, सच्चाई क्या है मैं क्या सुनाओगी तुम्हारे पसीने से तु नहीं, हाँ, आज तुम्हारे विचारों से ऐसी बत्बु हने लगी है, कि अगर मैं कुछ देर तुम्हारे साथ रहे गई, तो मेरा दिमाग भट जाएगा, बेदर यही है, कि मैं तुमसे दूर चली जाओ, और मैं भी तो यही क कि चली जाओ, चली जाओ इस घर से, क्योंकि यहाँ पर हर चीज सस्ती जरूर है, मगर तुम्हारी तरह किसी की जुटन नहीं तीपक, मैं जा रही हूँ, मगर जाते जाते बात बताना चाहती हूँ, गारी बंगल और मखमली बिस्तर देखकर उनकी नियत खराब होती है, जिन्होंने यह सब देखा नहों, और मैं तो यह सब कुछ सिर्फ तुम्हारे लिए बहुत पहले छोड़कर आई थी हाँ कोई दिल ला इसी इसे लगाए हाँ कोई दिल ना किसी इसे लगाए उपरवाले ने जब एक दिन फूल और कलिया बाते थे उपरवाले ने कब एक दिन फूल और कलिया बाते थे इश्क की जॉले में देखा तो बस काटे ही काटे थे बस काटे ही काटे थे उलकी दिल की जो आग लगाए उलकी दिल की जो आग लगाए के रोग बुरा इश्के दा इश्के दा इश्के दा कोई दिल ना किसी इसे लगाए इसे लगाए इसे लगाए इसे लगाए गट मैं तक को कहना यह प्रजेक्ट रिपोर्ट फाइनल करके मुझे कल सुबा दिखाए एक बात कहूं सर क्या यह क्या बात है सर फैक्टिक लिए जो जमीन आज मैं देखने गया था उसकी डील जोती जी कर रही है जोती मैं कुछ समझा नहीं सर वो एक महने से किसी स्टेट एजेंट क्या नौकरी कर रही है सुना है उनकी दीपक बाबु से कुछ एन्वन हो गई है ठीक है दुम जाओ ओके सर जोती को काम करने की क्या जुरूर थी जिन्दगी की जुरूरते पूरी करने के लिए पैसा चाहिए और पैसा हासल करने के लिए इंसान कुछ भी कर सकता है मैंने तो सिर्फ नौकरी की है लोहों को ये कभी मालुम नहीं होगा कि मैं सेध धरम दास की बेटी हूँ और मैं आपसे वादा करती हूँ कि मर भी गई तो आपके नाम का बोज अपने साथ नहीं रखोंगी मेरा ख्याल है अब आप बेफिकर घर जास दखते हैं तीवक बिलिंग्स तो मैंने बहुत बनाई और लोगों ने पसंद भी बहुत की लेकिन मुझे खुशी उस दिन होगी जब मैं अपनी MG रोड की जमीन पर एक प्रेम नगर बनाऊगा और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस प्रेम नगर का डिजाइन तुमसे अच्छा कोई नहीं बना सकता जी मैं पूरी कोशिश करूँगा सर और जानते दिपक उसकी बुन्याद उसकी दिवारे उसकी च्छत उसकी फर्ष किसकी बनेगी जी सर उसकी बुन्याद प्यार की च्छत खयालों की दिवारे विश्वास की और फर्ष वफाका होगा बाखो बाखो बई बाद ही पक मुझे पूरा विश्वास है कि तुम मेरा सपना ज़रूर पूरा करोगे All the best कोशिश यही होनी चाहिए कि हम जिस ग्रहा को घर दिलाएं उसमें पानी हवा या रोशनी की तकलीफ नहों और एक बाद घर में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है घर वाली आप यहाँ जी हाँ मुझे पता चला कि घरों को अबात करने की सब सची जगा यही है तो मैं भागता हुआ यहाँ चला आए आप मेरा घर अबात कर देंगी ना देखिये आपको जो भी बात करनी है ऑफिस में जाकर हमारे बॉस से कीजिए ठीक है अगर आप हर काम अपने बॉस के कहने से ही करती है तो मैं उनसे जाके मिल लेता हूँ बाई मिल जाएगा और ठिक वैसा ही मिल जाएगा जैसा आप चाहें लेकिन एक बात समझ में नहीं आई आपके तो इतने सारे बंगले खाली पड़े है फिर आपको नए घर की क्या जरूज पड़ गई जरूरत ही मुझे आपके पास तक खीच के लिए आई है अब आप जल्दी से अपनी वो इजन्ट को बुला लीजिए क्या नाम है उसका हाँ जयोती और आप उसे मेरे साथ भेज़ दीजिए ताकि मेरी सारी जरूरतें पूरी हो जाए जी मैंने उसे यहीं बुलाया है जयो हाँ लड़ा लड़ा जड़ा मैंने आपको कई घर देखा है अगर आपको पसंद नहीं आए आखिर आपको कैसा घर चाहिए जिसमें घर वाली हो जी मेरा मतलब है कि बड़े घर के सामने छोटा ना लगे और छोटे घर के सामने बड़ा ना लगे जोपड़े के सामने महल ना लगे और महल के सामने जोपड नहीं चाहिए मेरे बॉस का ओडर था इसलिए मैंने सारा दिन आपके साथ बेकार कर दिया अपने बॉस का ओडर मानना ही तो आपकी ड्यूटी है जोती जी जी हां और मैं अपनी ड्यूटी साड़े पांच बजे तक निभाती हूं और मेरा नसीब अच्छा है कि अब साड़े एंधर देना नसीब चॉशी जी है जी हुश्एम और मैरे जा नसीजार बगर बॉस जी हांच कि अब शक्ति, जी क्सी जी तेना नसी जी होती intricacies कि तो आपके पांच ऑांच, पांचू को कफे जाहां यूब जत साड़ी वां बॉस कं अवच, जी जी तोसो जी हांग, इसान मुझे अगर मालूम होता कि मुझे आपके पास आना है तो वे कभी नहीं आती मुझे मालूम था इसलिए मैंने तुम्होरे बॉस को अपना नाम बताने से मना किया था प्रकाश बाबू या तो आप मेरा पीछा छोड़ दीजे नहीं तो मैं ये नौकरी छोड़ दूँगी जोती जी ये फैसला भी मैं आप पी छोड़ देता हूँ आप जैसा चाहेंगी वैसा ही होगा मगर मेरी एक शर्त है घबराये मत सिर्फ पांच मिनट के लिए आराम से बैट कर मेरी बात सुन दीजी जी जोती जी इनसान पैदायस से लेके मरते दम तक ही बहुत मतलबी होता है वो हमेशा उसी के पास रहना चाहता है जिसके पास उसे सुकून मिले देखिये ना छोटा बच्चा हमेशा अपन और जब उसे एसास होता है कि उपर वाले का बुलावा कभी भी आ सकता है तो वो पूजा पाट के बहाने भगवान के पास रिना पसंद करता है जोती जी मेरी गलती सिर्फ ये है कि मैंने अपनी पसंद की हर चीज़ को हमेशा खरीदा है मगर उस रात आपसे मिलकर ऐसा लगा कि मजबूरी से तंगा कर आप तूट तो सकती हैं मगर बिक नहीं सकती हैं उसी वक्त मैंने ये फैसला कर लिया कि अगर आप किसी से दोस्ती रखूँगा तो वो सिर्फ आप होंगी घबरा ये मत मेरी इस दोस्ती से कोई लालच नहीं सिर्फ वो पसंद है जो इंसान की फित्रत है ये हाथ बुरे तो हो सकते हैं मगर इतने गंदे नहीं कि दोस्ती के काविल ना बन सके अरे सर अरे दीपक कैसे हो भाई जटीको सर भाई तुमने प्रेम नगर कॉलोणी तो बहुत खूबसूरत बनाई है सर जिस चीज के साथ प्रेम जुड़ा हो तो खूबसूरत तो बनेगी सिर्फ ये बात तो तुमने सही कहिए लेकिन उसे खूबसूरत बनाने में तुम्हारा बहुत बड़ा हाथ है तुम्हें जान के खुशी होगी कि मैंने उसमें 25% शेयर तुम्हारा भी रखा है थैंक यू सर्थ, थैंक यू अच्छा मैं चलता हूँ, कॉल आफिस में मिलेंगे टेक केर, बाइ इस खुशी का क्या फैदा जब तेरा साथ ही ने रहा आपको मिसस दीपक कहूँ या मिसस प्रकाश मिस्टर दीपक, ये जगा इसी बातें करने की नहीं है मिस्टर प्रकाश, मैं आपसे नहीं जोती से बात कर रहा हूँ मैं इस वक्त तुम्हारी कोई बात सुनना नहीं चाहती जो सौरत को सिक्कों की खनक सुनने की आदत पढ़ जाए वो किसी और की बात कैसे सुनेगी प्रकाश चलो यहां से अरे जाती करो अभी तो मैं लोगों से तुम्हारा तार्रफ कराऊंगा तीपक बेचे प्रकाश क्या होगी है थे वेल अंकल आप जोती को घर पहुंचाईए मैं में समालता हूँ आप बेटी आप मेरे साथ आप चलो करें आप अप पचास जार एक पचास हजार दो पचास हजार ती हाथों साहबानों आप लोगों ने बहुत सारी चीजें खरी दी हैं अब आप इस खुमसूरत नाया मूर्ती की कीमत लगाईए इसकी बोले की शुरुआत होती है असी हजार से असी हजार नब्बे हजार एक लाख एक लाख एक एक लाख दो एक लाख दस हजार एक लाख दस जार एक एक लाख दस हजार दो एक लाग दस जार तीन साइबानों, चीजे चाहें जितनी भी खरिद ली जाएं मगर उनको रखने के लिए एक चीज की जरूत पड़ती है वो है घर लगता इस घर से तुम्हारा गेरा संबंध है पक्दीर ने इस घर से कभी मेरा संबंध होने नहीं दिया हाँ तो साइबानों, इस खुबसूरत आलिशान मकान की बोली की शुरूत होती है बारा लाग से बारा लाग, पंद्रा लाग, पंद्रा लाग, पंद्रा लाग एक, बीस लाग, बीस लाग एक, पीस लाग दो, और बीस लाग, पचास लाग इस घर को इस कीमत पर कोई दिवाना ही खरीच सकता है पचास लाग एक पचास लाग दो, पचास लाग तीन इस घर को खरीदा तो मैंने है, मगर इसकी माल किन वो है कर दो, चास लाग दो, पास लाग महाँ वो है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो यह तुमने मेरी लिए खरीदा है सिंदगी में एक ही तमन्ना थी कि ए घर तुम्हें तौफे में दू रेम अगर कॉलनी बना कर चो 75 लाख रपए मुझे कमिशन के मिले तो उसमें से एक घर तुम्हें ले दिया 25 लाख रपए प्रकाश के घर भी भी बेजवा दिया हाँ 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 आपने मुझे यहां किसलिए बुलाया बुलाने की तो खास बज़ा है आप आराम से बैठिये वक्त आने पर सब कुछ बता दूगा जोती तुम अच्छी तरह जानती हो के मैं हार परदाश नहीं कर सकता और आज तुम्हें यहां बुलाने की सिर्फ एक ही वज़े है के उस रात की हार को चीत में बदल दूँ अब कहना क्या जाते हैं? कहना? कहना सिर्फ इतना चाहता हूं कि उस रात को दीपक की पत्नी मेरे पास आई थी और वापस गई थी दीपक की पत्नी आ जाई है यहां दीपक की पत्नी मगर वापस जाएगी प्रकाश की महभूबा उस रात को यह सोचकर मैंने तुम्हे छोड़ दिया था कि मजबूरी में नहीं जिस दिन यह बदन महभबत से मेरे पास आएगा अपना लूँगा मगर यह मेरी बेवकूफी थी ज्योती देवी बेवकूफी तुम तो दीपक की महभबत में कैद हो और जब तक मैं इस शरीर को हासल नहीं करनूँगा तब तक तुम उसकी कैद से बाहर नहीं आ सकती प्रकाश बाबू उस दिन एक पत्नी अपना सुहाग बचाने के लिए मजबूर हो गए थी मगर आज दीपक की पत्नी अपनी इजद बचाने के लिए आपसे तो क्या सारी दुनिया से टकरा सकती है जोती देवी भूल कर भी ये गलती नहीं क्योंकि प्रकाश से जो भी चीज टकराती है तो उट जाती है हालात में उस रात मुझे जरूर तोड़ दिया था मगर आप तुम मेरे साय को भी नहीं चू सकते क्योंकि मेरे पती ने तुम्हारे पैसे दे दिये हैं पैसे तो दे दी मगर उन पैसों का प्याच मैं तुमारे शरीर को हासल करके ही वसल करूगा कि आख कर दो था छोड़ दिया अगर तुम में हिम्मत है तो आज इससे बचलो कमीने तुने हमारी खुश्यां चीन ली मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूंगा तुम है मेरी कसम जोटी तुम इस कमीने को बचाने चाती हो इससे नहीं अपना सुहाग बचाना चाती हूँ अगर तुमने इससे मार दिया तो तुम्हें भी सजा हो जाएगी मैं तुमसे दूर रहकर तो जी सकती हूँ अगर तुमसे जुदा होकर नहीं चलो चलो दीबग अरे प्रकाश बेटे ये सब तुमने क्या क्या अगर मुझे मानूम होता कि तुम ये ड्रामा करने वाले हो तो तुम्हारे कहने पर मैं दीपक को यहां कभी न लाता अगर आप दीपक को यहां न लाते और मैं ये ड्रामा ना करता तो उन दोनों का मिलन कभी नहीं होता मगर उन दोनों को मिलाने के लिए तुम्हें अपने आपको उनकी नदरों में गिराने की क्या तरूरत थी तैल अंकल राम की कदर तो सिर्फ सत्यूग में हुआ करती थी अगर खल्यूग में वो पैदा भी हो जाए तो उन पर कोई यकिन नहीं करेगा मैं जब तक राम बना रहा वो दोनों चुदई में तड़पते रहे हाज मेरावन बना तो वो दोनों कितने खुश हैं तुम्हारे जीने का अंदाज मेरी समझ में तो आया नहीं अगर तुम्हीं यही सब कुछ करना था तो फिर उस रात की पिमत देकर जोती को बनाने क्या जरूरत थी तैल अंकल मैंने हमेशा हसीन जिसम खरीते हैं उस रात जब जोती मेरे करीब आई तो मुझे ऐसा लगा कि मेरे सामने एक जिन्दा लाश खड़ी है और लाशों से खेलना प्रकाश की आदत नहीं उस रात को ये सोच कर मैंने जोती को वापस कर दिया कि मैं उसे मौहबत से हासल करूँगा मगर मगर वो मेरी गलत फहिमी थी दयाल अंकल तीपक दिल है और जोती उसकी धड़कन उन दोनों को कोई चुदा नहीं कर सकता क्या ये वही प्रकाश बोल रहा है जिसने जिन्दगी भर कभी अपनी हार बर्दाश नहीं थी हा दयाल अंकल आज आपका प्रकाश हार गया मगर इस हार में जीत से ज्यादा मसा आया मुझे खुशी तो इस बात की है कि मैंने जिन्दगी में हर चीज का सौधा तो किया है मगर खोड़े सिक्कों से नहीं अगर है डाया तो आप जैसे आई थी वैसी वापस चली जाएंगी और अगर टेल आया तो वही होगा जो मैं चाहता हूँ प्रकाश तुमने मेरे सुहाग की रूप में जो अपनी दोसी का तुफा दिया है मैं जीते जी तुम्हारी दोसी को नहीं बुला सकती परिष्टे आसमान पर ही रहा करते हैं आसमान परिष्टे चाहँ झाल झाल